हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप लोग का स्वागत है हमारे YouTube channel Mahee and Mamma. दोस्तों अभी 4:30 हो रहे हैं और माही सो रहा है, तो मेरे पास अभी टाइम है और मैंने सोचा थोड़ा बोर भी हो रहा था, तो मैंने सोचा क्या बनाऊं, और फिर मुझे याद आया कि इनको Vada pav बहुत पसंद है। और एक्चुअली मैं आप लोग को बिलीव नहीं होगा, ये दिवाली के दिन भी इन्होंने Vada pav खाया था। जब हम इंडिया में थे लास्ट के लास्ट दिवाली, एक्चुअली 2 साल से तो हम इंडिया जा नहीं पाए हैं। उसके पहले वाले जब दिवाली में हम इंडिया में थे तो मैंने इनसे पूछा शाम को, मतलब खाना नहीं खा रहे थे, मैंने पूछा क्या हुआ, भूख नहीं लगी? तो बोलते मैंने Vada pav खाया। मैंने बोला दिवाली के दिन कौन Vada pav खाता है? तो बोलते मीन्स वो इंडिया जाते हैं तो हर एक दिन मीन्स नीचे उतरेंगे, बिल्डिंग से नीचे उतरेंगे, और इंडिया में कैसे थोड़े थोड़े दूर पे Vada pav का ठेला लगा रहता है, तो ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा मीन्स tasty भी बनाते। अगर आप लोग ने कभी खाया नहीं है तो प्लीज़ एक बार ज़रूर खाइएगा। वो लोग बहुत ही ज़्यादा, जो ठेले वाला रहता है होटल में तो इतना tasty नहीं लगता मुझे, लेकिन जो छोटे छोटे ठेले वाले रहते हैं ना, उनका Vada pav बहुत ही ज़्यादा tasty, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही यम्मी लगता है। तो इनको बहुत ही पसंद है। तो यहाँ पर तो कहीं मिलता नहीं बहरीन में, तो हमने बहरीन में भी ये ट्राई करते हैं, जहाँ पर भी जाते हैं किसी भी होटल में अगर गए तो वड़ा ज़रूर मंगाते हैं, लेकिन उनको वो टेस्ट नहीं मिल रहा है जो मुंबई में मिलता है। तो आज मैं उनके लिए वड़ा बनाने जा रही हूँ और कैसे मैं बनाती हूँ उसकी रेसिपी मैं आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। अगर आपको हमारा रेसिपी अच्छा लगा तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.
आलू वड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हमने आलू को अच्छे से बॉईल कर लिया है। बॉईल करने के बाद उसको अच्छे से ठंडा होने दिया। उसके बाद उसके छिलके निकाल कर उसको हाथों से ही मैश कर लिया हमने इस तरीके से। इसको मैश करके मैं साइड में रखूँगी। मैंने थोड़ा सा फ्रेश हरी धनिया अच्छे से काट के रख लिया। धनिया कट करने के बाद हम लोग लहसुन, मिर्ची और अदरक इसको लेकर थोड़ा सा हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे। इसको बस हमें क्रश करना है, इसका पेस्ट नहीं बनाना है। इस तरह से मैंने 1 कप बेसन ले लिया है और उसको अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर उसका घोल बना लूँगी मैं। इसको नमक डाल के मैं ऐसे ही रख दूँगी और जब हमें वड़ा छानना रहेगा उस टाइम मैं इसमें 1 पिंच बेकिंग सोडा डाल दूँगी। ये हमारा बेसन अच्छे से रेडी हो गया है। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रहना चाहिए और जहाँ ज़्यादा पतला भी नहीं रहना चाहिए। मैंने एक पैन ले लिया, उसमें थोड़ा तेल ले लिया और तेल गर्म होने के बाद मैंने उसमें musterd seed डाल दिया और जो मैंने ग्राइंड किया था लहसुन, मिर्ची और garlic का थोड़ा सा क्रश किया हुआ बैटर वो उसमें डाल दूँगी तेल में और उसको थोड़ा सा और फ्रेश Curry leaves डाल दूँगी, कड़ी पत्ते डाल दूँगी और उसको अच्छे से चला दूँगी और उसमें हल्दी डाल दूँगी थोड़ा।
हल्दी डालने के बाद इसको हम चलाएंगे अच्छे से और थोड़ा पकने के बाद उसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद जो हमने बटाटा फोड़ के रखा है वो बटाटा इसमें डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। और जो मैंने इसमें तीखा डाला था, जो मिर्ची डाला था, मैंने कुछ ज़्यादा डाला था। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्ची और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, आपको कितना तीखा पसंद है। अच्छे से मिक्स होने के बाद मैंने जो धनिया स्टार्टिंग में काट के रखा था, फ्रेश धनिया, वो इसमें डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे धनिया को भी। और धनिया जितना फ्रेश रहेगा उतना ही tasty हमारा वड़ा बनता है। वड़े के साथ मैंने लाल चटनी और हरी चटनी दोनों बनाई है। लाल चटनी का रेसिपी मैं जल्दी ही अपलोड करूँगी आप लोग के साथ। आलू हमारा रेडी हो गया, इसको हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। और पैन रखेंगे हम लोग गैस पे, उसमें ऑयल डाल के इसको गर्म होने देंगे अच्छे से। जब तक तेल हमारा गर्म हो रहा है तब तक हम आलू के छोटे टिक्की size में छोटे छोटे टिक्की बना के रख लेंगे और उसको बेसन में डिप करके हम लोग तेल में डाल देंगे।
Mama, Mama, Mama,
तेल गर्म होते ही
do.
वड़ा को हल्का रेड होने तक हम लोग इसको पकाएंगे और इसको चलाते रहेंगे, पलटते रहेंगे ताकि ये जले ना नीचे से। वड़ा हमारा ऑलमोस्ट पक गया है। पकने के बाद हम लोग एक प्लेट में टिश्यू पेपर रख के इसको उस पर निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा वड़ा कितना क्रिस्पी और कितना अच्छा दिख रहा है, खाने में भी ये उतना ही tasty. वड़ा हमारा रेडी हो गया है। अब मैं इसके साथ हरी चटनी बनाऊंगी। तो हरी चटनी कैसे बना रही हूँ अभी मैं आपको दिखाती हूँ। चटनी बनाने के लिए मैंने हरी धनिया, फ्रेश हरी धनिया, फ्रेश पुदीना का पत्ता, धनिया हमने एक कटोरी लिया है, पुदीना का पत्ता मैंने 1/4 कटोरी लिया है और लहसुन के 3-4 कलियाँ और मिर्ची और नमक, ये सब डाल के मैंने अच्छे से इसको ग्राइंड कर लिया है। वड़े के साथ green chutney और लाल वाली चटनी दोनों ही बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है। दोस्तों हमारे वड़ा और हमारी चटनी की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.